हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohd Shafik, आप देख रहे हैं MD plus YouTube channel. तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको दो ऐसी Loan कंपनी बताने वाला हूं जिसमें आप छोटी छोटी किस्त डेली पे कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आपको Daily EMI पे करने का ऑप्शन मिलेगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं, इन दोनों कंपनियों में इंटरेस्ट यानी कि ब्याज बहुत कम है, मात्र दो परसेंट का इंटरेस्ट यहाँ पे लिया जा रहा है। तो अगर आप इन दोनों कंपनियों के बारे में जानना चाहते हैं या फिर Daily EMI वाले Loan कंपनी के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों अभी हम बात कर लेते हैं कौन सी है वो दो कंपनियां। तो दोस्तों सबसे पहली कंपनी आती है ओके क्रेडिट। दोस्तों अगर मैं बात करूं कि ओके क्रेडिट में आपको कितना अमाउंट मिलेगा, तो दोस्तों वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितना अमाउंट का ऑफर आता है। पच्चीस हज़ार का अमाउंट का ऑफर आता है या फिर एक लाख का या फिर दो लाख का, ठीक है। अब दोस्तों मैं बात कर लेता हूं कि ओके क्रेडिट में Loan लेने के लिए आपके पास डॉक्यूमेंट्स क्या क्या होना चाहिए। तो दोस्तों बस आपके पास मात्र आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए और आपकी सेल्फी यहाँ पे अपलोड होगी। इसी के बेस पे आपको ओके क्रेडिट में Loan मिल जाएगा। अब दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे इंटरेस्ट की, तो ओके क्रेडिट की तरफ से ऐसा कुछ बताया नहीं गया है कि कितना परसेंट का इंटरेस्ट लगेगा, लेकिन मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आप देख सकते हैं मुझे यहाँ पे पच्चीस हज़ार का Loan ऑफर हुआ था, जिसमें ग्यारह सौ रुपये का इंटरेस्ट लगाया गया था। और यहाँ पे टेन्योर की हम बात करें तो सतासी दिन का यहाँ पे टेन्योर हमें दिया गया था। टोटल यहाँ पे हमें पेमेंट करना पड़ा था छब्बीस हज़ार एक सौ। दोस्तों हम बात करें यहाँ पे कि हमारी डेली की ईएमआई कितनी बनी थी, तो हमारी डेली की ईएमआई बनी थी तीन सौ रुपये। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे हमने सही टाइम पे सारी पेमेंट की थी, इस वजह से मुझे यहाँ पे पाँच सौ रुपये का कैशबैक भी मिल गया था। इसका मतलब यह है कि पच्चीस हज़ार का Loan लेने के लिए मुझे यहाँ पे केवल छः सौ रुपये एक्स्ट्रा देना पड़ा था। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप ओके क्रेडिट Se Loan लेना चाहते हैं तो ओके क्रेडिट Se Loan kaise लेना है, एक डिटेल वीडियो हमने बनाया है, उसमें हमने शुरू से लेकर एंड तक स्टेप बाय स्टेप सारा कुछ बताया है कि आपको Loan अप्लाई कैसे करना है। तो अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो उसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जाके उस वीडियो को देखिए और ओके क्रेडिट में Loan को अप्लाई कीजिए। अब चलिए हम बात कर लेते हैं दूसरी कंपनी की। दोस्तों दूसरी कंपनी का नाम है Khatabook. जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि दूसरी कंपनी का नाम है Khatabook. दोस्तों मैं आपको बता दूं कि Khatabook में अभी जल्दी में ही हमने एक Loan अमाउंट लिया है, मैं आपको दिखा देता हूं। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे पाँच हज़ार का अमाउंट लिया है तीन महीने के लिए। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मुझे यहाँ पे बड़ा अमाउंट दिया जा रहा था, दो लाख रुपए का अमाउंट दिया जा रहा था, लेकिन हमने लिया नहीं क्योंकि ज़्यादा बड़ा अमाउंट लेने से ज़्यादा ब्याज देना पड़ता है, ठीक है। बस केवल वीडियो बनाने के लिए हमने यहाँ पे पाँच हज़ार का अमाउंट लिया और यहाँ पे आप देख सकते हैं दो परसेंट का इंटरेस्ट लग रहा है और तीन मंथ के लिए हमने लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी जो डेली की ईएमआई बनी हुई है वो है अड़सठ रुपये। जी हाँ दोस्तों, मैं डेली यहाँ पे अड़सठ रुपये पे करता हूँ। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि Khatabook में अगर आप Loan लेना चाहते हैं तो अप्लाई करते टाइम आपको दिखाया जाएगा कि आपको कितना बड़ा अमाउंट मिलेगा। दो लाख का मिल सकता है, एक लाख का भी मिल सकता है, पाँच लाख का भी मिल सकता है।
ठीक है। यहाँ पे आपको टेन्योर भी दिखाया जाएगा कि आप कितना टेन्योर लेना चाहते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि Khatabook Se Loan लेने के लिए हमने एक डिटेल वीडियो बनाया है और उसमें अप्लाई कैसे करना है ये भी बताया है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो के भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप Khatabook Se Loan लेना चाहते हैं तो आप जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों Khatabook में Loan लेना तो आसान है, लेकिन डॉक्यूमेंट यहाँ पे इकट्ठा करना थोड़ा मुश्किल है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों डॉक्यूमेंट्स में आपको यहाँ पे Aadhaar card, PAN card, business certificate, bank chequebook और एनएच भी आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। दोस्तों अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं कि Khatabook में डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेगा और कैसे कैसे यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन को कंप्लीट करना है, तो इसके ऊपर भी मैं एक डिटेल वीडियो बना रखा हूँ। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसको भी आप जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि हमने इस वीडियो में आपको दो कंपनी के बारे में बताया है। पहली कंपनी का नाम है ओके क्रेडिट। इसमें Loan लेने के लिए बस आपके पास एक आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए। दूसरी कंपनी का नाम है Khatabook. जी हाँ दोस्तों, दूसरी कंपनी में भी आप Loan ले सकते हैं, बस यहाँ पे थोड़ा डॉक्यूमेंट्स ज़्यादा लग रहा है। दोस्तों मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ, यहाँ पे ब्याज बहुत ही कम लगाया जा रहा है इन दोनों कंपनियों में, और इन कंपनियों में आपको डेली बेसिस पे ईएमआई पे करना पड़ेगा। तो दोस्तों बस आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ जो कुछ हमने आपको इस वीडियो में बताया है आप समझ गए होंगे। फिर भी अगर आपका कोई भी डाउट है या कोई भी सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई मैं आपको दे दूंगा। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों अगर आप मुझसे ज़्यादा डिटेल में बात करना चाहते हैं तो आप इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर आप मुझसे कोई भी सवाल कर सकते हैं, उसका जवाब आपको मिल जाएगा।